आप लोगों को पिछली वीडियो में बहुत कॉमेटिक के उपर कुछ बनाई है कुछ इंफिर्मेशन दीजें हम लोगों को टॉप कॉलेजेश हो चुका हूँ आपको पहले बोल देता हूँ कि कौन-कौन से कॉलेज जो है आप लोगों को उन्प में चॉइस कर सकते हैं बहुत सरे ऐसे कॉलेज भी है जिसमें आप नहीं जा सकते तो ऐसे टॉप 14 कॉलेजे में लेके आप चुका हूँ जिनमें आप चाहे तो एड्मिशन ले सकते हैं आपके बास पहुंचता रहे और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज गिव इट थम्स अप एंड कॉमेंट कीजिए और दुश्रों की साथ बहुत सेयर कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं तो वीडियो सुरू करने से पहले एक बात मैं बोलना चाहूंगा बैंगलोर एक आईटी हव है अगर आपको बैंगलोर में वहाँ पर पढ़ के जॉब करना है अगर आपको अच्छा प्लेश्मेंट चाहिए तो आपके लिए CAC IT और इसी ही बहुत असे ही होगा अगर आपको सीबिल मेकनिकल और बायोटर्ग मिल रहा है तो मैं यह नहीं कहा रहा कि आप नहीं जाहिए पर वहां का उतना भी अच्छा नहीं है इन कंपरिशन टू CAC IT और इसी ही तो और एक बात बोलना चाहूंगा वह है आप कोई भी कॉलेश में अड्मिशन मत लीजेगा पहले देखिए जानिए उस कॉलेश के बार में फिरी अड्मिशन लेजेगा क्योंकि बहुत सारा कॉलेश ऐसा होता है कि बहुत आप समझी रह करना हूं उस कॉलेश में आप आराम से अड्मिशन ले सकते हैं प्लीज मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कीजे और लाइक कीजे कमेंट कीजें अपने दूसलों के साथ बहुत तो चलिए वीडियो को साथ आगे बढ़ाते हैं पहले मैंने जो कॉलेश रखा है नंबर 14 मे उस कॉलेश का नाम है एनम एम इंस्ट्रीट अफ टेकल रोजी इसका कट अब देख सकते हैं इसी का 22,000 तक इसी का 30,000 तक इसका कट अब जाता है और टोटल यहां पर इस पेसिज़ पे मैंने बनाया है कि सीबिल होता है बायोटेक होता है तो उनका प्लेश जो टोटल कट वो 55K तक चला जाता है इस पेसिज़ में मैंने टोटल का भी बनाया है तो एवरेज पैकेज आप देख सकते हैं 4.5 लेक पर एनम इसका एवरेज पैकेज जाता है तो नेक्स्ट कॉलेज जो है उसमें चलते हैं नेक्स्ट कॉलेज है CMR Institute of Technology इसका कट अब में अगर एक नज 5 लग पर एनम इसका भी जाता है तो यह कॉलेज भी बहुत अच्छा है अगर आपको इसमें मिल रहा है तो आप जा सकते हैं नंबर बारा नंबर बारा है JSS Academy पैंगलोर इसका कट अप पहले कट अप से पहले में एक बात बोलना चाहूंगा यह कॉलेज का जो इन्फर स्ट अच्छर है बहुत अच्छा है तो अगर इस कॉलेज में आपको मिल रहा है तो आप आराम से जा सकते हैं कट आप देख सकते हैं 9500 तक इसी कट रहाजार तक और टोटर 54000 तक इसका कट आप जाता है अगर 4.5 लक पर एनम इसका एभरेज पैकेज जाता है यह भी एक बहुत अच्छा कॉलेज है नंबर 11 आर एन एस इंस्ट्रीट आफ टेक्नलोजी इसका भी केंपस थोड़ा बड़ा है बागी इसका कट आप जाता है तो इतना कट आप जाता है क्योंकि इसका मेकनिकल सिविल जो भी अधर ब्रांचेस है वह उतना भी अच्छा नहीं है यहाँ पर आपको पहली बता दिया था तो आप देख सकते हैं कौन से च्टीम लेके कौन सा ब्रांच लेकर आप एडमिसन लेंगे एवरेज पैकेज का बात करने तो आवरेज पैकेज बाकी जो तीन चार कॉलेज मैंने डिस्कुस किया उस पेसिस से उसके उससे यह कॉलेज का जो इसका CSE का जो है 15,000 तक CSE का कट आप है वो जाता है इसी का आप देख सकते है 11,000 तक इसका कट आप जाता है इसको पहले इसलिए मैंने रखा है क्योंकि इसका CSE बहुत अच्छा है इसी CSE बहुत अच्छा है यह हम लोग बहुत कम देखने को मिलता है कोई कॉलेज का इसी 55K तक इसका टोटल जो है कटोप जाता है अधर आप अगर स्टीम ले के कुछ पड़े इसके एवरेज जो पैकेज है 5.5 लेक पर एनो बाकी सबसे बहुत अच्छा तो नंबर नाइन पर चलते हैं नंबर नाइन जो है वह है बनम इंस्टिट्ट आप टेकनोलोजी इस मतलब समझ रहे कौन से स्ट्रीम ऐससे हैं जिसका 52 तक कट टाफ जाता है तो आप अगर इस कॉलेज में बीड़ेसिन ले सकते हैं तो आप कट आप डेकिजी समझ पा रहें इस college का जो आप campus देखी सकते हैं हरी भरी एकदम बहुत सुन्दर campus है इसका CSE का cutoff है वो 11,000 तक जाता है इसी का 19,000 तक और टोटल जो है 52K इसका total जो cutoff है 52K तक cutoff जाता है अगर average package पे एक नजर आप डाल ले तो आप देख सकते हैं 5.5 lakh पर आयनम इसका भी average package जाता है तो य ये college आपके लिए बहुत अच्छा होगा इस college में placement भी अच्छा होता है next college चलते है next college द्यानन्द सगर college of engineering इस college के जो है campus बहुत बढ़ा है और building भी बहुत खुबशूरत है तो अगर इस college में भी आपको मिल ले तो आप ज़री जा सकते हैं cutoff में एक नजर आप डाले तो देख सकते हैं CSE का जो यहाँ पर cutoff है ओफ 4.5 के इसी का 8.3 के तक इसी का cutoff जाता है total जो है 50 के तक चला जाता है क्योंकि other branches इसका उत्रा भी अच्छा नहीं है average package आप देखे तो 5.6 लाग पर एनम इसका average package जाता है ये थोड़ा बढ़ता कम मतलब कभी-कभी 5.5 लाग पर एनम भी होता है कभी-कभी 6 लाग पर एनम भी होता है इसलिए average लेके हम मैंने 5.6 मतलब जो maximum होता है 5.6 लाग पर एनम तो नेक्स्ट जो कॉलेज है उसका नाम है स्री एम विस्वेस फर या इंस्टिटीट ऑफ टेक्नलोजी जिसको एम भी इ कटोफ देख लिए च्टीट ऑफ देख लिए च्टीट ऑफ है 3.3 के तीन हेजार तीन से तो चीजार तक इसी का कटोफ जाता है टोटल आप देखिए 49,000 तक इसका टोटल कटोफ जाता है जो की बहुत ज्यादा है बाकी कॉलेज उसे फिलाल कम है और एवरेज पैकेज इनलो का एवरेज पैकेज है इस चलिए नेक्स चलते हैं नेक्स जो है स्री जैच्छामाराजिंद्रा कॉलेज ऑफ इंजिनियरिंग इसका भी जो कैंपस है वह बहुत अच्छा है अगर आप कटॉफ में एक बार नज़र डाले तो आप देख सकते हैं सीसी का 2500 में सीसी का क इसी का 6000 तक जाता है इसका टोटल भी बहुत जल्दी खतम होता है 40,000 तक इसका टोटल जाता है अगर आप देखे तो आपको दिख जाएगा 6.1 लैक पर एनम इसका एवरेज जो है पैकेज जाता है जो की बाकियों से बहुत ज्यादा है तो चलिए नेक्स कॉलेज चलते है नेक्स कॉलेज जो है बैंगलोर इंश्वीट आप टिक्निलोजी यह बी आईटी के नाम बे भी जाना जाता है इसका कटप CAC अब देखिए 2.7K इसी 5.2K तक इसका कटप जाता है टोटल अब देखिए 25K तक इसका कटप जाता है इसका एवरेज पैकेज जो है कभी-कभी 6.5.5,000,000 होता है वो भैरी करता है तो यह भी एक बहुत अच्छा कॉलेज है इसका केंपस थोड़ा बड़ा है इसका कटप देख सकते हैं शॉला सो में सकत्राइब तो तोल यह आपको पास हो गया इसका कोरर सबजेक्ट है मतलब कोर श्ट्रीम है वह भी त्रा अच्छा है सिब नौन कोर नहीं इसका कोर भी अच्छा इसका भी जो एक पैकेज है हर साल थोड़ा भैरी करता है कभी कभी 6.5 लाग पर एनाम होता है कभी कभी 7 लाग पर एनाम होता है तो यह भी एक बहुत अच्छा कॉलेज है तो नेक्ट कॉलेज चलते हैं नेक्ट कॉलेज जो है वह है MSR Institute of Technology इसका भी आप कैमपस देखिए बहुत नीट अंडीन अमें बहुत अच्छा एक कॉलेज है इसका कटफ़ अगर आप देखे तो आपको समझ आएगा 1K इसका जो तो कि सिसका है कटोफ जाता है इसी का П Jude के सक कटोफ जाता है तो डेखे तो आपको एजिली दीख जाएगा घैंते तरों सोट्रिस कि typically के तक टोच्ट इÁठा बसकी इसे करना अच्र मिल फाइगा है इसके प्रम कि यूह बहुना का थे यह rich합니다 जो है RV College of Engineering इससे अच्छा College South में मैं बोल सकता हूं आपको कहीं नहीं मिलेगा अगर आपको यह College मिल रहा है तो आप ज़रूर जाहिए यह College का प्लेस्मेंट है बहुत अच्छा है मतलब लगबग हर एक ब्रांच का बहुत अच्छा अच्छा प्लेस्मेंट हो जाता है CAC का तो बोली है मत बहुत अच्छा प्लेस्मेंट होता है आपको दिखी रहा है कटव देखके 500-600 तक CAC का कटव जाता है इसी का भी 900-1000 तक कटव खतम हो जाता है इसी का भी और टोटल जो है 8000 मतलब समझ रहे हैं बाकी सब्जेट का भी जो यहां पर अच्छा है बाकी सब्जेट भी इतना अच्छा है और एवरेज पैकेज आप देखिए 7.5 लेक वो कभी-कभी 8 लेक भी एवरेज पैकेज चला जाता है अगर कोई कॉलेज आपको एजली समझ आ रहा है तो यहीं थे कुछ कॉलेज इस ठैंक्ट्यू आप सभ वीडियो को देखने के लिए प्लीज नोटिफिकेशन बेल भी दबा दीजेगा तो चलिए वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज एक लाइक कर दीजे अगर बहुत अच्छा लगे तो प्लीज दोस्तों के साथ बहुत-बहुत सेर कीज़े और नीचे कॉमेंट करके बताए आपको कैसा लगा और क्या वीडियो आप और भी देखना चाहते हैं तो चलिए आज के लिए इतना ही फिर नई वीडियो के साथ फिर आप लोग से फिर से मुलागात होगी तो चलिए तब तक के लिए बबाई